Hello guys, आप देख रहे हैं hr tubez channel और ये है मेरे पास redmi pad। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप प्ले स्टोर से माइक्रोसॉफ्ट Word, Excel या PowerPoint कुछ भी डाउनलोड करते हैं तो सबसे पहले आपको साइन इन करना पड़ेगा। साइन इन करने के बाद भी वो आपको एक्टिवेट करने को बोलेगा और एक्टिवेट करने के लिए आपको कुछ पैसे चार्ज किए जाते हैं जो कि बहुत लोग देना नहीं चाहते या फिर कुछ लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो इसका एक ऑल्टरनेटिव उपाय जो है मैं ला चुका हूँ। तो क्या है वो उपाय, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले आपको चले जाना है प्ले स्टोर पर और इधर आपको सर्च कर लेना है WPS Office। WPS Office search करने के बाद आपको सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है। मेरे डिवाइस में ये ऑलरेडी डाउनलोड है तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ टर्म्स को एग्री करेंगे, उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद स्टार्ट WPS Office। अब ऐसा इंटरफेस शो होगा, आपको सिंपली प्लस आइकन पर क्लिक कर देना है। प्लस आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, न्यू डॉक्यूमेंट, न्यू प्रेजेंटेशन और न्यू स्प्रेडशीट। तो आपको डॉक्यूमेंट्स में मैं दिखा देता हूँ। यहाँ आप एक ब्लैंक शीट सिलेक्ट कर लेंगे। ये जो न्यू डॉक्यूमेंट है ये as it is Microsoft Word की तरह ही काम करता है। तो सबसे पहले मैं चले जाता हूँ होम पर और स्क्रॉल करके इधर आ जाता हूँ और सिलेक्ट कर लेता हूँ पेज सेटअप पर। इधर लेटर है, मैं ए फोर साइज़ को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप पोर्ट्रेट या लैंडस्केप जो भी चाहे कर सकते हैं और ये जो सेंटीमीटर या इंचेस में चाहते हैं पेज मार्जिन वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मैं यहाँ कुछ टाइप कर लेता हूँ। अब मैं इसकी सिलेक्ट ऑल करके होम में आपको दिखा देता हूँ। इसका फॉन्ट भी आप चेंज कर सकते हैं। आप इसके साइज़ को भी इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं और इधर से भी आप साइज़ इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं जैसे आप MS Word में करते हैं। इधर मैं क्लिक करके इसको बोल्ड में कर सकता हूँ, आई में क्लिक करके इटैलिक हो जाएगा। यू से आप किसी भी तरह का अंडरलाइन दे सकते हैं, इसको देख सकते हैं आप। दोबारा से मैं इसको सिलेक्ट ऑल कर लेता हूँ। आप इसके टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं और इसका बैकग्राउंड में भी कोई कलर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इंसर्ट में जाके आप यहाँ क्लिक करके कोई भी इमेज ऐड कर सकते हैं और इधर आके आप कोई भी टेबल बना सकते हैं। जैसे मैं एक कर लेता हूँ।
ऐसे आप भी कोई भी टेबल सेलेक्ट कर सकते हैं। आप इधर आके कोई भी शेप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैं ये कर लेता हूँ। आप इसको छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं और आप इसको कहीं पे भी ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। तो ऐसे और भी बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए हैं जो कि बिल्कुल एम एस Word की तरह ही है। और आप इस फाइल को अगर सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए। सिंपली सेव करने के आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे कि T X T file, doc file पे भी सेव कर सकते हैं, पी डी एफ में भी सेव कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पी डी एफ पे सेव कर लेता हूँ। ये तो हो गया माइक्रोसॉफ्ट वाला। अब आप न्यू प्रेजेंटेशन में क्लिक करेंगे, ब्लैंक में क्लिक करेंगे तो ये आपको as it is PowerPoint जैसा मिल जाएगा। अगर आप स्प्रेडशीट पर क्लिक करते हैं तो ये बिल्कुल Excel जैसा ही काम करेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे। और आगे भी वीडियोस के notification पाने के लिए नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना। तब तक के लिए take care and bye bye.